Hello friends, तो कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। और आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम कक्षा बारह के पॉलिटिकल साइंस के चैप्टर टू के बारे में अध्ययन करेंगे, जिसका क्या नाम है? The end of bipolarity. ये आज पार्ट थ्री में पढ़ेंगे। पीछे हमने क्या देखा था? हमने देखा कि जो सोवियत संघ है वो सोवियत संघ किस प्रकार से बनता है, यानी हमारे सामने दो महाशक्ति होती है, यूएसए और यूएसएसआर, उसके बारे में अध्ययन किया था। और जिसमें क्या देखा हमने कि उन्नीस सौ जो इक्यानवे है, उन्नीस सौ इक्यानवे में यूएसएसआर है उसका क्या हो जाता है, विघटन हो जाता है। और इसमें विघटन होने के बहुत से कारण होते हैं। कौन कौन से? जैसे संसाधनों का दुरुपयोग होता है और वहाँ पर एक ही पार्टी होती है, उसी का शासन होता है। उस पार्टी का क्या नाम है? Communist party. और उसके बाद देखिए राजनीतिक और आर्थिक जो संस्था है उनमें कमजोरी होती है और कम्युनिस्ट जो पार्टी के नेता है उनको विशेष अधिकार मिले हुए होते हैं। तो इसके बारे में हमने अध्ययन किया। आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे कि सोवियत संघ का विघटन तो हो जाता है, लेकिन क्यों हो जाता है, यानी उसमें कमियां थी उसके बारे में अध्ययन करेंगे, या मुख्य बातें यानी जिसके कारण उसका विघटन हो जाता है इसके बारे में अध्ययन करते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो सोवियत संघ का विघटन क्यों हुआ? तो विश्व की दूसरी सबसे बड़ी महाशक्ति अचानक कैसे बिखर गई? यानी कि हम देखें तो वर्ल्ड में उस समय कितनी शक्तियाँ थी? दो ही महाशक्तियाँ थी, यूएसए और दूसरी कौन सी होती है? यूएसएसआर होती है। तो इतनी बड़ी महाशक्ति थी वो कौन सी दूसरी महाशक्ति? पहली यूएसए थी और दूसरी यूएसएसआर। तो अचानक ये कैसे बिखर जाती है, इसका विघटन अचानक कैसे हो जाता है? तो सिर्फ सोवियत संघ और साम्यवाद के अंत को समझने के लिए यह सवाल पूछना जरूरी नहीं था। यह सवाल किसी भी राजनीतिक जो व्यवस्था है, कोई भी राजनीतिक व्यवस्था है उसके पतन को भी समझाती है। यानी पतन, कोई भी राजनीतिक व्यवस्था होती है पतन को समझाने के लिए भी यह क्वेश्चन हमारे सामने आता है, क्योंकि जो सोवियत संघ है उसमें उसके रूप में न तो कोई राजव्यवस्था पहले टूटी है और न ही आखिरी बार हुआ हुआ, यानी ऐसा पहले नहीं हुआ। और सोवियत संघ के विघटन के कुछ विशेष कारण जरूर हो सकते हैं, यानी को कोई मुख्य कारण है जिसके कारण इसका क्या हुआ, विघटन हुआ है, इतनी बड़ी महाशक्ति का विघटन हुआ है। लेकिन इस मामले में हम सर्वसामान्य सबक सीख सकते हैं। इसमें कोई संदेह नहीं है कि सोवियत संघ की राजनीतिक आर्थिक संस्थाएं अंदरूनी कमजोरी के कारण लोगों की आकांक्षाओं को पूरा नहीं कर सकी और यही सोवियत संघ के पतन का सबसे बड़ा कारण बनी कि वहाँ पर जो राजनीतिक आर्थिक संस्थाएं थी वहाँ पर एक ही पार्टी थी, कम्युनिस्ट पार्टी, तो वो नहीं कर पाई। क्या नहीं कर पाई कि जनता है उसकी इच्छाओं को पूरा नहीं कर पाई, वो उनकी आकांक्षाओं पर पूरा नहीं उतर पाई और इसी का कारण क्या हुआ, सोवियत संघ का विघटन हो गया। और कई सालों तक अर्थव्यवस्था गतिरोध रही और इससे उपभोक्ता और वस्तुओं की बड़ी कमी हो गई और सोवियत संघ की आबादी का एक बड़ा हिस्सा अपनी राज्य व्यवस्था को शक की नज़र से देखने लगा। उस पर खुलेआम क्या करने लगा, खड़े सवाल सवाल खड़े करने लगा कि वहाँ पर जो जनता थी, वो वहाँ पर क्या हो रहा था, इस बात का जनता को पता नहीं था। वहाँ पर जो नेता शासन कर रहे थे, वो कह रहे थे कि हम क्या है, जो पश्चिमी खेमा, पश्चिमी खेमे यानी कि यूएसए उससे आगे जा रहे हैं, यानी कि हमारी जो अर्थव्यवस्था है उससे आगे है। लेकिन ऐसी ऐसी व्यवस्था वहाँ पर नहीं थी। तो उन, वो क्या कर रहे थे, उनके सामने बहुत सारे सवाल खड़े हो रखे थे कि इस प्रकार की जो व्यवस्था है वहाँ पर जो वहाँ हमारे लिए सही है या नहीं है, तो उन्हें भी इसके जवाब चाहिए थे। तो सोवियत संघ ने अपने संसाधनों का अधिकांश परमाणु हथियार और सैन्य साजिश सामान पर लगाया। सोवियत संघ ने वो अपने संसाधनों का अधिकतर उपयोग किस लिए किया था? परमाणु हथियार बनाने के लिए। जैसे हमने क्यूबा मिसाइल के रूप में कक्षा दस में पढ़ते हैं, क्यूबा मिसाइल के रूप में पहले चैप्टर में पढ़ते हैं कि उन्होंने क्या किया था, परमाणु हथियार बनाए थे, क्योंकि वो यूएसए की बराबरी करना चाहता था। सैन्य के जो साजिश सामान है उसको बना बना रहा था और उस, उसने क्या किया था, अपने संसाधन पूर्वी यूरोप के अपने पिछलगू देशों के विकास पर भी खर्च किया ताकि वे सोवियत के निरंतर में रहे और अन्य जो छोटे देश हैं उनको अपने में सम्मिलित करने के लिए उन्होंने क्या किया, विभिन्न प्रकार के खर्चे किए थे। तो इससे जो सोवियत संघ है वो जनता पर ध्यान कम दे रहा था, बल्कि एक महाशक्ति के रूप में बनने की कोशिश कर रहा था। उसके लिए उसने ज़्यादा क्या किया था, अपने वो धन है उसमें लगाए थे सबसे ज़्यादा। इससे सोवियत संघ पर गहरा असर होता है। और इसी के साथ एक और बात होती है कि पश्चिमी जो मुल्क है उसकी तरक्की के बारे में सोवियत संघ के आम नागरिकों की जानकारी बढ़ती है। यानी पश्चिमी जो मुल्क है, यानी पश्चिमी देश है, वहाँ पर किस प्रकार की स्थिति चल रही है, अपने जो सोवियत संघ है उससे वहाँ पर किस प्रकार की अंतर देखें तो वहाँ पर वो किस चीज़ में देखें हमसे आगे है, तो इस बार इस बात की वहाँ पर आम जनता को जानकारी हो जाती है और वे अपनी राजव्यवस्था और पश्चिमी देशों की राजव्यवस्था के बीच अंतर देखने लगते हैं कि यूएसए में किस प्रकार की व्यवस्था है और यहाँ पर किस प्रकार की राजनीतिक व्यवस्था है। इस प्रकार की जो है वो सूचनाएँ उनके सामने आने लगती हैं। सोवियत संघ जो सोवियत राज्य व्यवस्था है वो पश्चिमी की पूंजीवादी से बेहतर है, लेकिन सच्चाई यह है कि सोवियत संघ पिछड़ चुका है और वह अपने पिछड़ेपन की पहचान से लोगों की राजनीतिक और मनोवैज्ञानिक रूप से धक्का लगा। यानी कि उन्हें पता चल गया कि यहाँ पर राजनीतिक जो व्यवस्था है या किसी भी क्षेत्र में देखें तो हम पश्चिमी खेमे से क्या है नीचे रह जाते हैं। और सोवियत जो संघ है प्रशासनिक राजनीतिक रूप से गतिरोध हो चुका है, यानी प्रशासन की दृष्टि से राजनीतिक रूप से देखें तो वो हमारी यहाँ पर दे है गति रुक गई है। और सोवियत संघ पर कम्युनिस्ट जो पार्टी है उसने सत्तर सालों तक शासन किया था और यह पार्टी अब जनता के प्रति जवाबदेह नहीं रह गई है। गतिरोध शासन प्रशासन भारी भ्रष्टाचार अपनी गलतियों को सुधारने में व्यवस्था की असक्षमता, शासन में ज़्यादा खुलापन लाने के प्रति अनिच्छा, देश की विशालता के बावजूद सत्ता का केंद्रीकृत होना, इन सारी बातों के कारण आम जनता अलग थलग पड़ जाती है। और इससे भी बुरी बात क्या होती है कि पार्टी के अधिकारियों को आम जनता की, आम जो नागरिक है उससे ज़्यादा विशेष अधिकार मिल जाते हैं। यानी जनता है, हम लोकतांत्रिक शासन में क्या देखते हैं कि जो जनता होती है उसका शासन चलता है।
लेकिन यहाँ पर जो पार्टी के बड़े नेता होते हैं उनको ज़्यादा विशेष अधिकार दिए गए थे, किससे? आम जनता से। और लोग अपने को राजव्यवस्था और शासकों से जोड़कर नहीं देख पा रहे थे और सरकार का जन आधार खिसकता चला गया था। और मिखाइल जो गोर्बाचेव, जिसके बारे में हमने पढ़ा कि उनके किस प्रकार से योगदान होता है वहाँ पर, तो उनके सुधारों में इन दोनों समस्याओं का समाधान का वायदा था। उन्होंने बताया था कि यहाँ पर किस प्रकार से व्यवस्था होगी, यानी राजनीतिक रूप से वो सुधार करना चाहते थे। गोर्बाचेव है, उन्होंने अर्थव्यवस्था को तो सुधारने की कोशिश की और पश्चिमी की बराबरी पर लाने और प्रशासनिक जो ढांचा है उसमें ढील देने का वादा किया था। यानी कि जहाँ पर यहाँ पर जो दल है का कम्युनिस्ट पार्टी का, तो उसमें एक ही प्रकार की जो शासन व्यवस्था वहाँ पर सत्तर सालों से वो शासन कर रही है, तो ये सही नहीं है। यानी कि लोकतांत्रिक जो शासन व्यवस्था है वो प्रणाली स्थापित करना चाहते थे। कौन? गोर्बाचेव। और गोर्बाचेव तो रोग का ठीक ठीक निदान कर रहे थे और सुधारों को लागू करने का प्रयास भी ठीक था। ऐसे में आपको आश्चर्य हो सकता है कि फिर सोवियत संघ टूटता ही क्यों है, क्योंकि इनका इतना बड़ा योगदान था तो हमारा जो सोवियत संघ इसका विघटन क्यों हुआ। तो इस बिंदु पर इस बिंदु पर आकर उत्तर ज़्यादा विवादित हो जाता है और इस स्थिति को हमें आगे के इतिहासकार शायद ज़्यादा बेहतर ढंग से समझा पाएँगे। तो जो सोवियत संघ है उसमें जनता के एक तबके की सोच क्या थी कि गोर्बाचेव को ज़्यादा तेज गति से कदम उठाने चाहिए। जिस प्रकार से वो व्यवस्था स्थापित कर रहे हैं, यहाँ पर परिवर्तन कर रहे हैं, तो उसके क्या होना चाहिए, तेज़ गति से होना चाहिए, धीरे धीरे वहाँ पर व्यवस्था स्थापित नहीं होना चाहिए, होनी चाहिए। ये लोग उनकी कार्य पद्धति से धीरज खो बैठते हैं और निराश हो जाते हैं। यानी कि जो कार्य पद्धति है वो धीरे धीरे परिवर्तन कर रहे थे, लेकिन वो क्या चाहते हैं कि हम तेज़ गति से यहाँ पर क्या करें, परिवर्तन करें। राजनीतिक व्यवस्था है उसको अचानक इसमें परिवर्तन कर दें, तो वो इस प्रकार से व्यवस्था नहीं हो रही थी, तो लोग क्या हो जाते हैं यहाँ पर निराश हो जाते हैं। और इन लोगों ने जैसा सोचा था वैसा ही हुआ, उन्हें नहीं हुआ या संभव है उन्हें बहुत धीमी गति से फ़ायदा हो रहा था, यानी उन्हें अचानक है देख फ़ायदा करना चाहते थे वो। अच्छा। इन लोगों ने जैसा सोचा था वैसा फ़ायदा उन्हें नहीं हुआ और यह संभव है उन्हें बहुत धीमे से फ़ायदा हो रहा था। यानी जिस प्रकार से वहाँ पर यहाँ पर जो शासन व्यवस्था है उसमें परिवर्तन किया जा रहा था, उन्हें इतना तेज़ गति से फ़ायदा नहीं हो रहा था जितना वो चाहते थे। और जनता के एक हिस्से, खासकर कम्युनिस्ट पार्टी के सदस्य हैं सदस्य और वे लोग जो सोवियत की व्यवस्था से फ़ायदे में थे, के विचार ठीक इसके विपरीत होते हैं, यानी वो जनता के फ़ायदे के बारे में नहीं सोच रहे थे। और इनका कहना था कि हमारी सत्ता और विशेष अधिकार अब काम हो रहे हैं और गोर्बाचेव जो है वो बहुत जल्दबाजी दिखा रहे हैं, उनका ये कहना था। और इन खींचतान में गोर्बाचेव का समर्थन हर तरफ़ से जाता रहा और जनमत आपस में बंट जाता है। और जो लोग उनके साथ में थे उनका भी मोह भंग हो जाता है। ऐसे लोगों ने सोचा कि गोर्बाचेव खुद अपनी ही नीतियों को ठीक तरह से बचाव नहीं कर पा रहा है, यानी कि उनकी शासन पद्धति सही नहीं है, ये लोगों के मन में धारणा बन जाती है। इन सभी बा, बातों के बावजूद संभवतः सोवियत संघ का विघटन नहीं होता है, लेकिन एक घटना के ने अधिकांशतः पर्यवेक्षकों को चौंकाया और सोवियत संघ के अंदर के लोग भी इससे दंग रह जाते हैं। यह घटना थी राष्ट्रीय भावनाओं और संप्रभुता की इच्छा का उभार की। रूस है और बाल्टिक जो गणराज्य जिसमें एस्टोनिया, लताविया, लिथुआनिया आता है, किसमें? बाल्टिक गणराज्य में। और यूक्रेन और जॉर्जिया जो जैसे देश हैं, जॉर्जिया जैसे देश सोवियत संघ के विभिन्न गणराज्य इस उभार में शामिल होते हैं। और राष्ट्रीय संप्रभुता के भावों का उभार सोवियत संघ के विघटन का अंतिम और सर्वाधिक तत्कालिक कारण सिद्ध हो जाता है। और इस मसले पर भी अलग अलग राय मिलते हैं, यानी राष्ट्रीय भावना को लेकर अलग अलग लोग अपने विचार रखते हैं। और यह विचार तो यह है कि राष्ट्रीयता की भावना और तड़प सोवियत संघ के समूचे इतिहास में कहीं न कहीं जारी थी और चाहे सुधार हो या न होते, सोवियत संघ में अंदरूनी संघर्ष होना ही था। यानी उसमें क्या चल रहा था, संघर्ष चल रहा था, यानी कि वो क्या चाहते थे, कम्युनिस्ट पार्टी से अपने देश को आज़ाद करना चाहते थे। विडंबना क्या थी कि शीत युद्ध के दौरान बहुत से लोग सोचते थे कि सोवियत संघ के मध्य एशियाई गणराज्यों में राष्ट्रीय आकांक्षाओं का उभार सबसे दमदार होगा। यानी जो मध्य एशियाई गणराज्य है वहाँ पर राष्ट्रीय भावना है सबसे ज़्यादा होगी, क्योंकि ये गणराज्य रूस से धार्मिक और नस्ली लिहाज से अलग और आर्थिक रूप से पिछड़े हुए हैं। जो रूसी जो रूस है वहाँ की धार्मिक और नस्लीय लिहाज, यानी कि नस्लीय रूप से वो क्षेत्र आते हैं, नस्लीय क्षेत्र अलग अलग जाति की प्रजाति के, उससे क्या है ये अलग है और आर्थिक रूप से भी पिछड़े हुए हैं। लेकिन हुआ यह है कि सोवियत संघ के प्रति राष्ट्रीय असंतोष यूरोपीय और अपेक्षाकृत समृद्ध गणराज्य यानी कि वो समृद्ध हो गए हैं, विकसित हो गए हैं, जैसे रूस, यूक्रेन, जॉर्जिया और बाल्टिक क्षेत्र में क्या है सबसे प्रबल नज़र आता है। और यहाँ के आम लोग अपने को मध्य एशिया जो गणराज्य के लोग हैं उससे अलग महसूस करने लगते हैं और इनका आपस में अलगाव हो जाता है। किससे? मध्य जो एशियाई गणराज्य है उनसे ये देश क्या करते हैं, अपने आप को अलग महसूस करते हैं, इनका आपस में अलगाव हो जाता है। और इन गणराज्यों के लोगों में यह भाव घर कर जाता है कि ज़्यादा जो पिछड़े हुए हैं वो सोवियत संघ में शामिल रखने की उन्हें भारी कीमत चुकानी पड़ रही है। यानी कि वो क्या सोच रहे थे कि हम यानी जो छोटे क्षेत्र हैं, कौन से वाले मध्य गणराज्य क्षेत्र हैं, वो क्या कर रहे हैं, इसमें शामिल है तो उन्हें भारी कीमत चुकानी पड़ रही है। इस प्रकार से धारणा बन जाती है।